हमारा दिमाग एक स्व आयोजित सूचना प्रणाली सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम है। वीडियो पॉज करके इस वाक्य को पढ़िए। It doesn't matter in what order the letters in a word are. The only important thing is that the first and last letter be at the right place. इस वाक्य में शब्दों में अक्षर ठीक क्रम में नहीं है, लेकिन आपका दिमाग पैटर्न को पहचानने में बहुत अच्छा है, इसलिए आप यह वाक्य सहज पढ़ पाते हैं। अब इस वाक्य को पढ़ने की कोशिश कीजिए, वीडियो को पॉज कर लीजिए। You can understand what I am writing even if I replace all the vowels with an X. आखिरी सेंटेंस ट्राई कीजिए। It gets little harder if you don't even know where the vowels are. काफ़ी आश्चर्यजनक है ना? एक स्तर पर आपका दिमाग एक पैटर्न मैपिंग मशीन और सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम की तरह काम करता है। इन दो फिल इन द ब्लैंक्स को देखिए। सही जवाब, ईट सूप और वॉश सोप। आपको आसानी से पता चल गया कि किस रिक्त स्थान में क्या भरना है, क्योंकि आप संदर्भ समझते हुए पैटर्न को पहचान गए। अब इसे देखिए। भले ही बी और 13 समान दिखते हैं, मगर दिए गए संदर्भ को देखते हुए आपका दिमाग अनुमान लगा लेता है कि कौन सा पैटर्न ज़्यादा फिट बैठता है। जब हमारे मस्तिष्क को एक संवेदी इनपुट मिलती है, आंख, कान, नाक, जीभ या त्वचा से, वह तुरंत इस इनपुट में पैटर्न खोजने की कोशिश करता है। ऐसा हमारा दिमाग इसलिए करता है क्योंकि फिर वो आती हुई नई जानकारी को मौजूदा पैटर्न से फटाफट मिलाता है ताकि जल्दी से उस नई जानकारी पर आधारित निर्णय ले पाए। जैसे अगर संवेदी इनपुट है गरम, तो दिमाग में बना संबंधित पुराना पैटर्न कहता है हाथ जल सकता है, और दिमाग तुरंत मसल्स को हाथ हटाने का निर्देश देता है। शरीर की ऊर्जा की खपत, energy consumption in the body, में हमारा दिमाग शरीर का सबसे महंगा ऑर्गन है, यानी दिमाग को काम करने में सबसे ज़्यादा ऊर्जा लगती है। तो लाजिम है कि वो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग में बहुत एफिशिएंट रहे ताकि नई जानकारी को जल्द से जल्द समझकर उसके बारे में निर्णय लेने में कम से कम ऊर्जा लगे। ऐसा करने के लिए नई जानकारी में पैटर्न ढूंढकर उसे एग्जिस्टिंग पैटर्न से मिला जल्द डिसीजन लेना दिमाग को एनर्जी एफिशिएंट बनाता है। इसीलिए हमारा दिमाग पैटर्न मैपिंग करता है।
सोच के देखिए, जब आप एक नए व्यक्ति से मिलते हैं तो आप झटपट इस नए व्यक्ति की अपने किसी जानकार व्यक्ति से तुलना करने लगते हैं। ये तो रमेश जैसा है या ये तो फलां फिल्म के फलां किरदार जैसा है, और फिर इस तुलना के आधार पर आप इस नए व्यक्ति के बारे में अपनी राय बना लेते हैं। इसको स्टीरियोटाइपिंग कहते हैं। आप स्टीरियोटाइपिंग कर रहे होते हैं जब आप कहते हैं, मैं तो जानता ही था बंगाली तो ऐसे ही होते हैं या पंजाबी तो ऐसे ही होते हैं, इत्यादि। दिमागी पैटर्न्स को थोड़ा और समझते हैं। जब मैं शब्द कहता हूँ टेररिस्ट, तो आपके दिमाग में क्या छवि आती है? कम संभावना है कि आपके दिमाग में एक यंग लड़की की तस्वीर आई होगी, क्योंकि मीडिया आदि ने हमारे दिमाग में टेररिस्ट की एक छवि बना दी है। टेररिस्ट स्टीरियोटाइप। हमारे दिमाग की पैटर्न मैपिंग प्रक्रिया की तुलना हम कर सकते हैं एक फूल की पंखुड़ी पर गिरने वाली बारिश की बूंदों से। पंखुड़ी पर बारिश की पहली बूंद कोई भी रास्ता चुन सकती है, मगर पास पड़ती अगली बूंद वही रास्ता लेती है जो पहली बूंद ने लिया। फिर अगली करीबी बूंद और उसकी अगली करीबी बूंद सभी वही रास्ता लेती हैं और ये रास्ता अच्छी तरह से स्थापित हो जाता है। दिमाग की कोशिकाएँ यानी न्यूरॉन्स पानी की बूंदों की तरह ही काम करती हैं। एक बार एक न्यूरल पाथ बन जाता है तो फिर हमारा दिमाग सारी संबंधित नई संवेदी जानकारी उसी न्यूरल पाथ पर बैठाने की कोशिश करता है। मीडिया ने आपको जो आतंकवादियों की सभी तस्वीरें दिखाई हैं वो पानी की बूंदें हैं जो आपके दिमाग में टेररिस्ट नाम का एक मेंटल शॉर्टकट बना चुकी हैं। अब आप जब भी टेररिस्ट शब्द सुनते हैं तो वो न्यूरल पाथ जल उठता है और टेररिस्ट शब्द से संबंधित छवियां तुरंत आपको याद आ जाती हैं। आपके पूर्व अनुभव पैटर्न्स पर आधारित मानसिक शॉर्टकट को ह्यूरिस्टिक्स कहते हैं। अधिकतर समय ह्यूरिस्टिक्स बड़े काम की चीज़ हैं क्योंकि ये हमारे मस्तिष्क को सुपर एफिशिएंट बनाते हैं ताकि रोज़मर्रा के निर्णय तेज़ी से लिए जा सकें और इस प्रक्रिया में ज़्यादा एनर्जी ना वेस्ट हो। उदाहरणतः रोड क्रॉस करते हुए आप फिजिक्स लगाकर गाड़ियों की स्पीड नहीं मापते। आपका दिमाग ठीक अनुमान लगा लेता है कि रोड क्रॉस करनी चाहिए कि नहीं, और अगर आप भांपते हैं कि आती गाड़ी के ड्राइवर की नीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, इसलिए रुकना ही बेहतर है, तो आप तुरंत रुक जाते हैं। इन परिस्थितियों में आपके अनुभव पर आधारित पैटर्न बेस्ड मेंटल शॉर्टकट्स यानी ह्यूरिस्टिक्स आपके फ़ायदे में ही काम कर रहे हैं। मगर ह्यूरिस्टिक्स हमें पक्षपाती भी बना सकते हैं, जैसा स्टीरियोटाइपिंग में अक्सर हो जाता है। ह्यूरिस्टिक्स अंधविश्वास का कारण बन सकते हैं, जैसे जब मैंने ये शर्ट पहनी थी मेरे एग्ज़ाम में अच्छे नंबर आए थे, ये तो मेरी लकी शर्ट है।
तो संक्षेप में हम कह सकते हैं कि ज़्यादातर तो मेंटल शॉर्टकट्स, ह्यूरिस्टिक्स हमारे फ़ायदे में काम करते हैं। जैसे आगे रिस्क और अनसर्टेनिटी के वीडियो में हम समझेंगे कि कैसे कुछ मानसिक शॉर्टकट्स हमें अनसर्टेनिटी से जूझने में सक्षम बनाते हैं। परंतु कुछ परिस्थितियों में मेंटल शॉर्टकट्स लेने से बेहतर है समझ बूझ कर निर्णय लेना। अगले वीडियो में हम मेंटल शॉर्टकट्स के कुछ नुकसानों को समझते हैं।